Hello beautiful souls, this is Saanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आज मैं आपके लिए एक जनरलाइज्ड candle wax reading लेकर आई हूँ। अगर आप किसी रिलेशनशिप में हैं और उस रिलेशनशिप में चीज़ें उल्टी सीधी चल रही हैं और समझ नहीं आ रहा है कि रिश्ते में आगे क्या होगा, तो आज की रीडिंग आपके लिए है। आज की रीडिंग का टॉपिक है कि आपके रिश्ते में आगे क्या होने वाला है। आज की जो ये रीडिंग है ये एक जनरलाइज्ड रीडिंग है। बहुत सारी एनर्जीज निकल कर आएंगी, जो भी एनर्जीज आपके साथ रेजोनेट होंगी आप उन्हीं एनर्जीज को पिक कीजिएगा, बाकी एनर्जीज आप दूसरों के लिए रहने दीजिएगा। आप मेल हैं, फीमेल हैं, मैरिड हैं, अनमैरिड हैं, डिवोर्स्ड हैं, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में हैं, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में हैं, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में है या फिर अभी-अभी आपका ब्रेकअप हुआ है, आज की रीडिंग डेफिनेटली आपके साथ रेजोनेट होगी। आज की रीडिंग में मैं किसी भी पर्टिकुलर ज़ोडिएक साइन का नाम नहीं लूंगी क्योंकि ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए है। और आज की रीडिंग में हम जो ये नो मून है फिफ्थ जुलाई का आज का, इसे भी हम कंसीडर करेंगे कि एनर्जी के इफेक्ट्स किस तरह के होंगे। और सिर्फ हम कैंडल वैक्स से एनर्जी चेक नहीं करने वाले हैं, हम टैरो से भी एनर्जी को रीचेक ज़रूर करेंगे ताकि कंफर्मेशन मिल सके। सो, जब तक मैं कैंडल को लिट करती हूँ आप अपने पार्टनर के नाम के ऊपर फोकस कीजिए और मैं आपको बताती हूँ कि आपके रिश्ते में आगे क्या होने वाला है। आइए जानते हैं कि आपके रिश्ते में आगे क्या होने वाला है। डिवाइन प्लीज गाइड अस। जो व्यूअर्स मुझे सुन रहे हैं आप प्लीज उनकी मदद कीजिए ये जानने के लिए कि उनके रिश्ते में आगे क्या होने वाला है। देखिए, आप दोनों ही इस रिश्ते के बारे में अब और ज़्यादा कंसर्न फील करेंगे। आप चाहे अपने पार्टनर को ब्लेम करते रहें, लेकिन नो मून के बाद आपके पार्टनर के प्रति आपका जो प्यार है वो बहुत ही ज़्यादा मुझे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। और ये सिर्फ आपके साथ नहीं होने वाला है, इवन आपके पार्टनर आपको बहुत ज़्यादा मिस करेंगे। आपके पार्टनर अपने आप में जो अकेलापन महसूस करते हैं ना, वो अकेलापन उन्हें खाने को दौड़ेगा। ऐसी एनर्जीज क्रिएट होने जा रही हैं। आपके पार्टनर के अंदर इनसिक्योरिटी की एनर्जी बढ़ती हुई नजर आ रही है। इनसिक्योरिटी आपको खोने की, इनसिक्योरिटी आपसे हमेशा के लिए दूर हो जाने की, ये बढ़ती हुई नजर आ रही है।
आपका भी डर इस रिलेशनशिप में बढ़ेगा। आपको ऐसा लगेगा कि चीज़ें बहुत टाइम से ऐसे ही हैं, क्या कभी चीज़ें बदलेंगी, और अगर बदलेंगी तो किस तरह से आप सभी चीज़ों को हैंडल कर पाएंगे, किस तरह से आपके पार्टनर आपकी ज़िंदगी में वापस आ पाएंगे। और आप दोनों ही ना लोगों से डिस्कनेक्ट होते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। मतलब आप इस रिश्ते के बारे में ओपनली बात करना पसंद नहीं करेंगे, आप किसी से इस रिलेशनशिप के बारे में एडवाइस लेना पसंद नहीं करेंगे, स्पेशली आपके फ्रेंड्स, आपकी फैमिली, जिसके साथ भी आप अपने इस रिश्ते की बात को शेयर करते हैं, आप बिल्कुल भी शेयर करना पसंद नहीं करेंगे। और एकांत में बैठकर ना इस रिलेशनशिप के प्रति आपको क्या फैसला बनाना चाहिए, इसके ऊपर आपकी एनर्जी का बहुत ज़्यादा फोकस रहने वाला है। और इवन आपके पार्टनर भी इस रिलेशनशिप की डीप एनालिसिस करते हुए मुझे नजर आ रहे हैं। आप दोनों के अंदर एक धैर्य की एनर्जी नजर आ रही है, पेशेंस आप दोनों के अंदर डेवलप होगा। आप में से कुछ लोग ऐसे हैं जो इस टाइम पर इस तरह की एनर्जी में है कि हमसे अब और इंतजार नहीं हो रहा है, हमारा पेशेंस एग्जॉस्ट हो रहा है। अगले पंद्रह दिन में आप इस पेशेंस को रीगेन करेंगे। मतलब एक मैच्योरिटी की एनर्जीज नजर आ रही हैं, ठीक है। आपके पार्टनर आपके साथ कितना केयरफ्री रहते थे, ये चीज सोचकर आपके पार्टनर को बहुत ज्यादा हैरानी होगी। और आपने अपने पार्टनर की कितनी ज्यादा केयर की है, उसके लिए आपके पार्टनर बहुत ज्यादा ग्रेटफुल भी होंगे, ठीक है। तो हो सकता है कि आपको WhatsApp पर ना कोई ऐसा स्टेटस नजर आ जाए या Facebook पर कोई ऐसा स्टेटस नजर आ जाए जिसमें आपके पार्टनर ग्रैटिट्यूड शो कर रहे हों। अगर कोई भी ऐसी पोस्ट आपको नजर आती है तो वो आपके लिए ही है। और अगर आपके पार्टनर ये चीज़ पोस्ट नहीं करते हैं और अचानक से आप अपने पार्टनर के बारे में सोच रहे हैं और किसी सोशल मीडिया पर आपको ऐसा कुछ भी नज़र आता है, तो ये समझ लीजिएगा कि वो आपके पार्टनर की वाइब्रेशन है जो आप तक पहुंच रही है, ठीक है। आपके पार्टनर इस रिलेशनशिप को रीन्यू करने के बारे में सोचने वाले हैं अगले पंद्रह दिनों में, और आपके पार्टनर इस रिलेशनशिप के लिए बहुत ज़्यादा डिफेंसिव होते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। उनके अपने लॉजिक्स होंगे, उनकी अपनी परसेप्शन होगी, इस चीज़ में उन्हें ऐसा लगेगा कि उन्हें किसी की एडवाइस की ज़रूरत नहीं है। ये एक बहुत बड़ा चेंज है आपके पार्टनर के अंदर। नहीं तो आपके पार्टनर किसी ना किसी पर्सन से एडवाइस लेने के बारे में सोचने लगते हैं, लेकिन आपके पार्टनर की अब एनर्जी मुझे ऐसी नज़र नहीं आ रही है। वो किसी से भी इस रिलेशनशिप के बारे में, आपके बारे में कोई एडवाइस नहीं लेना चाहते हैं, ठीक है। आपके रिलेशनशिप में आप भी अपना बहुत ज़्यादा दिमाग लगाने वाले हैं और आपके पार्टनर भी, ठीक है। इतने टाइम से दिल से फैसले ले रहे थे, लेकिन अब दिमाग का इस्तेमाल करेंगे। सोचने के लिए आप दोनों मजबूर हो जाएंगे। हालात कुछ इस तरह के क्रिएट होंगे कि आप दोनों मजबूर हो जाएंगे कि इस रिश्ते में इस तरह के हालात क्यों पैदा हुए, ठीक है। आप अपने पार्टनर को लेकर जितना भी आपका नेगेटिव जजमेंट्स हैं उन्हें बहुत हद तक रिलीज करते हुए मुझे नजर आ रहे हैं और ये आपके रिलेशनशिप के लिए बहुत बेहतर साबित होगा। आपके पार्टनर आ, दिल ही दिल में आपको बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करने वाले हैं। आपने इस रिलेशनशिप में इतने पॉजिटिव एफर्ट्स हमेशा से लगाए हैं, आपने हमेशा इस रिलेशनशिप को संभाला है। आपके पार्टनर अपने आप को क्रिटिसाइज करने वाले हैं। डे ड्रीमिंग की एनर्जीज में आप दोनों ही रहने वाले हैं। एक दूसरे के साथ फ्यूचर आप दोनों का किस तरह का होगा, आप दोनों ने जो जो सपने एक दूसरे के साथ देखे थे उन सपनों के बारे में इस इन पंद्रह दिनों में आप दोनों ही मुझे सोचते हुए नजर आ रहे हैं, जिससे आपको हैप्पीनेस भी मिलेगी। बहुत टाइम हो गया है कि दिल से ना कभी आप खुश हुए हैं ना आपके पार्टनर खुश हुए हैं, लेकिन अगले पंद्रह दिनों में आप लोगों की एनर्जीज कुछ इस तरह की रहेंगी कि एक दूसरे के बारे में सोचकर, हैप्पी मोमेंट्स के बारे में सोचकर आप लोगों को खुशी मिलेगी, ठीक है। तो इससे एनर्जी में एक पॉजिटिव चेंज होता हुआ नजर आ रहा है। बहुत डीप एनालिसिस के बाद भी एक्शन और इमोशन में उस तरह का बैलेंस नहीं आ पाएगा। इमोशंस काफी ज्यादा बैलेंस्ड मुझे नजर आ रहे हैं। इमोशनली आप अपने पार्टनर से कनेक्ट करेंगे, आपके पार्टनर आपसे कनेक्ट करेंगे, लेकिन एक्शन के लिए ना आप तैयार होंगे ना आपके पार्टनर तैयार होंगे। पहले आप पहले आप में गाड़ी छूटती हुई नजर आ रही है। इस साइकिल की एनर्जी बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव भी है, आ, क्योंकि यहाँ पर मुझे ये चीज नजर आ रही है कि आप दोनों ही ना बहुत ही हाई वाइब्रेशंस में रहने वाले हैं। चाहे आप दोनों के आसपास हालात कैसे भी हों, इस साइकिल के अंदर आप लोग पॉजिटिव वाइब्रेशंस में रहेंगे। आपके पार्टनर के लिए आपके दिल के अंदर जो प्यार है वो और ज़्यादा बढ़ने वाला है। आपके पार्टनर भी आपसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, इस चीज़ की रियलाइजेशन उन्हें बहुत गहरी होने वाली है। लेकिन आपको क्या लगता है कि आपके रिलेशनशिप में जो ये सेपरेशन का कारण बना वो क्या आप दोनों की मिसअंडरस्टैंडिंग्स थी? ऐसा तो पहले भी कभी नहीं था और अब भी नहीं है। आपके इस रिलेशनशिप में कोई ऐसा पर्सन है, ये आप भी जानते हैं, आप चाहे इस चीज़ को जितना मर्जी इग्नोर कर लें, कोई ऐसा पर्सन है जो आप दोनों के इस रिलेशनशिप को खराब करने की कोशिश कर रहा है। बहुत मुश्किल से ना आपके पार्टनर को अपनी इंट्यूशन की आवाज़ सुनने के लिए मिलने वाली है अगले पंद्रह दिनों में, और आप भी अपनी इंट्यूशन की आवाज़ सुन पाएंगे। आपको भी ये फील होगा कि हर चीज़ में आपके पार्टनर गलत नहीं है। जो चीज़ें आज मैं आपसे कह रही हूँ ना, ये आपको अगले पंद्रह दिन में फील होने वाली है।
लेकिन जो पर्सन इतनी ज़्यादा मेहनत कर रहा है आप दोनों को एक दूसरे से अलग करने के लिए, वो सिर्फ आप दोनों की फीलिंग्स के पनपने का इंतजार तो नहीं करेगा ना। आज का दिन उस पर्सन के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। ये पर्सन आज आपके पार्टनर के लिए कुछ एक्शन लेता हुआ नजर आ रहा है। ये इसलिए नहीं कि आपके पार्टनर की एनर्जी चेंज हो रही थी, नहीं, आपके पार्टनर तो इस थर्ड पार्टी की एनर्जी में ही थे बहुत टाइम से, लेकिन अब इस पर्सन को ना एक फाइनल कमिटमेंट आपके पार्टनर से चाहिए। तो जो एक्शन लिया जाएगा ना वो कमिटमेंट की और बढ़ाने के लिए आपके पार्टनर को एक्शन लिया जाएगा इस थर्ड पार्टी के द्वारा। आप दोनों के बीच में सेपरेशन हो जाए ऐसी एनर्जीज इस थर्ड पार्टी द्वारा चैनलाइज नहीं है। दोनों चीज़ों में बहुत फर्क है। कमिटमेंट देना और आप दोनों को एक दूसरे से अलग करना, इन एनर्जीज में रियली डिफरेंस है। आप कहेंगे मैम बात तो एक ही है, अगर हमारे पार्टनर ने इस थर्ड पार्टी को कमिटमेंट दे दी तो इसका मतलब वो हमसे अलग हो गए, बट एनर्जीज को इस तरह से चैनलाइज नहीं किया जाता है। यहाँ पर ये थर्ड पार्टी आज कुछ एक्शन लेने वाली है कि आपके पार्टनर ना इस थर्ड पार्टी को कमिटमेंट दे दे। आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी के बारे में चाहे कुछ भी सोचते हों, लेकिन आपके पार्टनर बस अब इस थर्ड पार्टी को कमिटमेंट दे दे। आपके पार्टनर के इमोशंस पर इस थर्ड पार्टी का कोई फोकस नहीं है, आपके पार्टनर के एक्शन पर इस थर्ड पार्टी का फोकस है। आपके पार्टनर कुछ ऐसा एक्शन लें कि इस थर्ड पार्टी को एक परमानेंट कमिटमेंट आपके पार्टनर से मिल जाए, तो इसकी वजह से भी साइकिल के अंदर एक बदलाव होगा। आपके पार्टनर इमोशनली तो आपसे बहुत अच्छे तरीके से कनेक्ट कर पाएंगे, इमोशनली आप भी अपने पार्टनर को लेकर बहुत ज़्यादा ओपन रहेंगे, लेकिन एक्शन में आपको चीज़ें उल्टी नजर आएंगी। आपको ऐसा नजर आएगा कि आप तो अपने पार्टनर के लिए बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें फील कर रहे हैं और वहीं आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी के साथ अपनी कंपैटिबिलिटी बनाने में लगे हुए हैं। वो आपके पार्टनर की एनर्जीज नहीं होंगी। वहां आप दोनों के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है। वो एनर्जी इस थर्ड पार्टी द्वारा चैनलाइज्ड होगी कि जहां पर आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी को कमिटमेंट दे। इस थर्ड पार्टी और आपके पार्टनर के बीच में भी एक साइकिल इस तरह का स्टार्ट होगा कि इस थर्ड पार्टी को अपना कंफर्ट जोन मिलेगा। आप दोनों तो इतने टाइम से इमोशनली भी कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं। जब आपके पार्टनर को आपको लेकर पॉजिटिव एनर्जीज फील होती हैं तब आप अपने पार्टनर को लेकर नेगेटिव फील करना शुरू कर देते हैं, और जब आपके पार्टनर को नेगेटिविटी फील हो रही होती है तब आप पॉजिटिव होते हैं। ये पहला साइकिल बहुत टाइम के बाद ऐसा आया है जहां पर आपके पार्टनर जो हैं वो आपको लेकर बहुत ज्यादा पॉजिटिव हैं, जहां पर आपके पार्टनर आपके बारे में, इस रिलेशनशिप के बारे में बहुत ज्यादा पॉजिटिव सोच रहे हैं।
और यहाँ पर ये जो साइक्लिक चेंज है ये आपके रिश्ते के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है एक्शंस की टर्म्स में। अब इमोशंस अपने आप बैलेंस हो रहे हैं, इसका कारण सेवन सेवन पोर्टल भी है। अब वो पोर्टल भी ओपन होने जा रहा है, इस वजह से वो साइक्लिक शिफ्ट आया है जहां पर इमोशंस की टर्म में आप एक कॉमन प्लेटफॉर्म पर होंगे। अब इमोशंस बहुत स्ट्रांग होंगे लेकिन एक्शन नहीं लिया जाएगा, तो इस वजह से एंजाइटी की एनर्जीज यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। आपके पार्टनर और आप इस रिलेशनशिप के प्रति बहुत ज्यादा एंशियस फील करेंगे। एक दूसरे को खोने का डर ना बहुत सताएगा आपको, रातों को नींद नहीं आएगी, ऐसा फील होता रहेगा कि आपके पार्टनर के साथ कुछ गलत हो रहा है, ठीक है। तो मतलब वो कनेक्शन तो डीप होगा लेकिन एक्शन की एनर्जीज यहाँ पर नजर नहीं आ रही है। जैसे आप एक्सपेक्टेशंस लगा कर रखेंगे कि चीजें आपके पार्टनर बेहतर करें, वैसे ही आपके पार्टनर की एक्सपेक्टेशन आपसे बनी रहेगी। ये जो थर्ड पार्टी है ना, इसको अपने ईगो को सेटिस्फाई करना है। इस थर्ड पार्टी को आपके पार्टनर के साथ इमोशनली कोई लेना देना नहीं है। जैसा इमोशनल बॉन्ड आप अपने पार्टनर के साथ क्रिएट करने की कोशिश करना चाहते हैं, वैसा बॉन्ड इस थर्ड पार्टी को नहीं क्रिएट करना है। इस थर्ड पार्टी को कोई मतलब नहीं है कि आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी के बारे में क्या सोचते हैं। इस थर्ड पार्टी को सिर्फ ये मतलब है कि इसका अपना कंफर्ट जोन बना रहे। आपके पार्टनर को ये थर्ड पार्टी सिर्फ इस वजह से नहीं छोड़ना चाहती है कि आपके पार्टनर को एनर्जीज की टर्म्स में चेंज करके ये थर्ड पार्टी कुछ ना कुछ आपके पार्टनर से अपनी फेवर में करवाने के लिए कामयाब रहती है, ठीक है। ये जो थर्ड पार्टी है आज ये या तो किसी डार्क एनर्जी का इस्तेमाल करेगी या स्पेल वर्क का इस्तेमाल करेगी या फिर किसी के पास जाकर कोई ऐसा सामान लेकर आएगी कि जिसे खिलाकर आपके पार्टनर की एनर्जीज को चेंज किया जाए, और वो सामान जो भी होगा वो आप दोनों को सेपरेट करने के लिए नहीं होगा, वो आपके पार्टनर को इस थर्ड पार्टी की और बढ़ाने के लिए होगा। दोनों बातों में फर्क है। वो स्लाइट डिफरेंस आप शायद समझ नहीं पा रहे हैं, लेकिन एनर्जीज की टर्म्स में मैं उस चीज को समझ पा रही हूँ, ठीक है। आप दोनों एक बहुत ही खूबसूरत जर्नी में हैं, आप दोनों का रिश्ता एक बहुत ही खूबसूरत रिश्ता है, लेकिन ये जर्नी तो तभी तय होगी ना जब आप दोनों एक दूसरे के साथ होंगे। ये जर्नी को कवर करने के लिए चीज़ों को आपको भी स्ट्रैटेजाइज करना पड़ेगा। कई लोग मेरे पास इसलिए भी आते हैं कि मैम आप ब्लैक मैजिक करती हैं, मैं ब्लैक मैजिक नहीं करती हूँ। I am really sorry जो लोग ये चीज़ फील करते हैं कि मैं ब्लैक मैजिक करती हूँ, आप किसी गलत फहमी में हैं। हाँ, मैं इस चीज़ का रिमूवल ज़रूर करती हूँ। तो चीज़ों को आपको स्ट्रैटेजाइज करने की ज़रूरत है, चीज़ों में बदलाव इस तरह से लेकर आना कि आपके पार्टनर के इमोशंस अगर आपकी साइड को हो गए हैं तो आपके पार्टनर के जो एक्शंस हैं वो भी आपकी साइड को हो जाए, ठीक है। तो चीज़ें अपने आप नहीं होंगी, चीज़ों को स्ट्रैटेजाइज करना पड़ेगा, ये चीज़ समझ आ रही है।
आपका रिश्ता एक तूफान से गुजर रहा है जहां पर आपको एक स्टेबिलिटी मिल रही है। क्या स्टेबिलिटी है कि आपका एक स्तंभ जो है वो मजबूत होता हुआ नजर आ रहा है, इमोशंस मजबूत हो रहे हैं दोनों के, दोनों के बीच में जो इमोशंस को लेकर मिसअंडरस्टैंडिंग्स थी ना, वो अपने आप हील हो रही हैं। ठीक है, जो पेन है वो कम होती हुई नजर आ रही है। अब दूसरा स्तंभ मजबूत करने का वक्त आ गया है जो कि एक्शन का वक्त है। ठीक है, उसे कैसे मजबूत करेंगे? उसमें आप सिर्फ अपने पार्टनर से एक्सपेक्टेशंस मत रखिए, उस पर आपको एक्शन भी लेना चाहिए। अगर आप ये सोचते हैं कि नहीं आप एक्शन नहीं लेंगे, आपके पार्टनर एक्शन ले लेंगे, अगर उन्हें इमोशंस की इतनी कदर है तो डेफिनेटली उन्हें एक्शन लेने का भी कोई ना कोई रास्ता मिल जाएगा, तो यहाँ पर आप गलत हैं। ठीक है, तो सिर्फ इंतजार मत करते रहिए, नहीं तो वो पेनफुल सिचुएशन फिर स्टार्ट हो जाएगी जहां पर इमोशंस भी आपके पार्टनर आपके समझ नहीं पाएंगे। इस रिलेशनशिप में अगले पंद्रह दिन में विक्ट्री हासिल कर पाना मुमकिन है। तो ये एक्शन का वक्त है। एक तो सेवन सेवन पोर्टल खुल रहा है, यूनिवर्सल एनर्जीज आप लोगों की बहुत ज्यादा फेवर में होंगी और अगर इस वक्त में एक्शन लेंगे तो आपका जो एनर्जी साइकिल है वो चेंज हो जाएगा। ये जो कार्मिक साइकिल बार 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 रिपीट होता चला जा रहा है ना, वो रिपीट होना बंद हो जाएगा। ठीक है, तो अपने रिश्ते पर फोकस कीजिए एंड डिवाइन को thank you कहिए कि यूनिवर्सल एनर्जीज की सपोर्ट से कम से कम आपके पार्टनर आपके बारे में, इस रिलेशनशिप के बारे में कुछ पॉजिटिव सोच पा रहे हैं और इवन आपका भी जो माइंडसेट है वो आपके पार्टनर को लेकर पॉजिटिव हो रहा है। इमोशंस में स्टेबिलिटी बहुत ज़रूरी है, नहीं तो मन ही खट्टा हो जाता है किसी रिश्ते से। ठीक है, तो वो ये बदलाव आने जा रहे हैं आपके रिश्ते में। अब इन चेंजेस को हम डेफिनेटली टैरो डेक से भी चेक करेंगे कि आपके रिश्ते में आगे क्या होने वाला है, आपके रिश्ते में आगे क्या होने वाला है। आइए जानते हैं टैरो डेक से कि आपके रिश्ते में आगे क्या होने वाला है। आइए जानते हैं आपके रिश्ते में आगे क्या होने वाला है। तो पहला कार्ड है यहाँ पर द मून का कार्ड है। The next card over here is five of swords का कार्ड है। The next card is temperance का कार्ड है। The next card over here is the hanged woman का कार्ड है। The next card is two of wands का कार्ड है। The next card over here is six of cups का कार्ड है। The next card is the magician का कार्ड है। The next card over here is the star का कार्ड है and bottom of the deck पर यहाँ पर क्वीन ऑफ वैंड्स का कार्ड है।
सबसे पहले तो मैं डिवाइन को thank you कहना चाहूँगी कि उन्होंने मुझे मैसेंजर के रूप में चूज़ किया। जो एनर्जीज मैंने आपको कैंडल वैक्स से बताई हैं, ऑलमोस्ट उसी तरह की एनर्जीज यहाँ पर निकल कर आई हैं। देखिए, इस नो मून का बहुत गहरा इम्पैक्ट आप दोनों के रिलेशनशिप पर पड़ता हुआ मुझे यहाँ पर नजर आ रहा है। देखिए, आपके पार्टनर और आपको अब ये चीज़ महसूस होगी अगले पंद्रह दिन में कि आपके अंदर एक काबिलियत है कि आप अपने रिश्ते को बेहतर बना सकते हैं। आपके पार्टनर को भी ऐसा लगेगा कि चाहे चुनौतियां इस रिश्ते में जो मर्जी हों, वो इस रिलेशनशिप को पॉजिटिव बना सकते हैं। ठीक है, उन्होंने अभी तक अपने आप को अंडर एस्टिमेट किया। अगर वो पहले ही इस रिलेशनशिप में स्टैंड लेने के बारे में सोचते तो आज चीज़ें बहुत अच्छी होती। आप दोनों ही इस रिलेशनशिप में चीज़ों को भुलाने के बारे में ज़्यादा सोचने वाले हैं, चीज़ों को let go करने के बारे में ज़्यादा सोचने वाले हैं। जो जो गलतियां आपके पार्टनर ने की हैं, जो जो गलतियां उनसे हो गई हैं, उन चीज़ों को let go आप भी करने के बारे में सोचेंगे, आपके पार्टनर भी सोचेंगे, क्योंकि आप दोनों को ये लगेगा कि आप दोनों का फ्यूचर एक दूसरे के साथ ज़्यादा बेहतर हो सकता है। मतलब जिस रिलेशनशिप में सिर्फ अंधकार नजर आ रहा था, वहां पर उम्मीद की पहली किरण नजर आती हुई यहाँ पर नजर आ रही है। ठीक है, और आप दोनों डे ड्रीमिंग की एनर्जीज में रहेंगे, वो एनर्जीज भी यहाँ पर हैं। आपको आपके पार्टनर की याद बहुत ज़्यादा सताने वाली है, आपके पार्टनर भी आपको बहुत ज़्यादा मिस करने वाले हैं। जब आप दोनों एक दूसरे के साथ हुआ करते थे तब आप दोनों का रिश्ता किस तरह का था, ये चीज़ आप भी याद करेंगे, आपके पार्टनर भी याद करेंगे। दिन रात ये चीज़ें आपको परेशान भी करने वाली हैं कि कितना खूबसूरत सब कुछ था, अचानक से चीज़ें क्यों अटक गई। बट इमोशनल स्ट्रेंथ मिलने वाली है। चीज़ों को आप दोनों ही एनालाइज करते हुए नजर आ रहे हैं। अगर मैं ये कहूँ तो ओवर एनालाइज करते हुए नजर आ रहे हैं। इमोशंस स्टेबल हो जाएंगे, इस वजह से इधर उधर की सारी चीज़ों को आप रिलेट कर पाएंगे, ये चीज़ें क्यों हुई थी, किस तरह से हुई थी, उतने में ही ये वक्त बीत जाएगा और एक्शंस में स्टेबिलिटी नहीं आ पाएगी। मैंने ऐसा क्यों कहा है, उसका रीज़न ये है कि ये नो मून सिर्फ आपके और आपके पार्टनर की एनर्जी में बदलाव लेकर नहीं आ रहा है, ये नो मून आपके पार्टनर और इस थर्ड पार्टी की एनर्जी में भी बदलाव लेकर आ रहा है। आज नो मून पर ये जो थर्ड पार्टी है ये आपके पार्टनर को बैकस्टैप करने वाली है, आपके पार्टनर की एनर्जीज को चेंज करने का पूरा प्रयास ये थर्ड पार्टी करेगी, जिसकी वजह से आपके पार्टनर एक्शंस की टर्म्स में स्टक हो जाएंगे। आपके पार्टनर इस रिलेशनशिप के प्रति कोई एक्शन नहीं ले पाएंगे और ये थर्ड पार्टी आपके जो पार्टनर हैं उनकी डायरेक्शन को चेंज करने वाली है। अब ये ब्लैक मैजिक के थ्रू हो सकता है, ये स्पेल वर्क के थ्रू हो सकता है, आपके पार्टनर को कुछ खिलाया जा सकता है, जिसकी वजह से आपके पार्टनर इमोशनली तो आपके लिए बहुत सारी चीजें फील करते रहेंगे, क्योंकि ये वो यूनिवर्सल एनर्जीज हैं, वो आपके पार्टनर को सपोर्ट कर रही हैं, लेकिन एक्शन की जो टेंडेंसी है वो नहीं आ पाएगी। तो यहाँ पर वो पॉइंट है जब आप अपने रिश्ते के अंदर एक बहुत बड़ा यू टर्न खुद लगा सकते हैं, यू टर्न अपने पार्टनर का लगा सकते हैं। कैसे होगा वो? आपको अपने पार्टनर को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने की ज़रूरत है। अब आप ये कहेंगे कि मैम हम अपने पार्टनर से बात करेंगे और वो काफ़ी ज़्यादा मजबूत महसूस करेंगे हमसे बात करके, ऐसे स्ट्रेंथ गेन नहीं होगी। आपके पार्टनर इमोशनली पहले भी आपके लिए बहुत सारी चीज़ें फील करते आए हैं। इस साइकिल में डिफरेंस क्या है, आप दोनों एक पॉइंट पर दोनों एक दूसरे के लिए बहुत पॉजिटिव फीलिंग्स रख रहे हैं। ये टाइम आपके पार्टनर के लिए एक्शन लेने का है। अगले पंद्रह दिन में अगर आप अपने इस रिश्ते के लिए कोई पॉजिटिव एक्शन लेते हैं, आप दोनों का रीयूनियन होने से कोई नहीं रोक पाएगा, क्योंकि सेवन सेवन पोर्टल जैसे ही ओपन होगा एनर्जीज बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएंगे, आप दोनों के एम्बिशंस एक दूसरे को लेकर बहुत हाई हो जाएंगे। ठीक है, एक कंप्लीट पावर महसूस होगी आप लोगों को इस रिश्ते में अगर आप एक्शन लेते हैं। नहीं तो आप ये पोर्टल भी वेस्ट कर देंगे। जितना टाइम अभी तक वेस्ट कर चुके हैं उससे भी बहुत इंपॉर्टेंट वक्त ये है, ठीक है, इसे वेस्ट मत कीजिएगा। ठीक है, सो आपको अपने पार्टनर के लिए एक रीडिंग लेनी चाहिए। रीडिंग में आप अपने पार्टनर की ब्लॉकेजेस को जानिए, आप अपने रिश्ते की ब्लॉकेजेस को जानिए, उन्हें स्ट्रेंथ आप किस तरह से प्रोवाइड कर सकते हैं इस बारे में जानिए। अकॉर्डिंगली आप कोई हीलिंग का प्रोसेस या फिर कोई रेमेडी गो थ्रू कर सकते हैं। अगर आप मेरे साथ ये रीडिंग बुक करना चाहते हैं तो मेरे WhatsApp के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू आप ये रीडिंग बुक कर सकते हैं। मेरा WhatsApp नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और मेरा जो WhatsApp नंबर है और जो मेरा ईमेल आईडी है वो स्क्रीन पर फ्लैश होगा। आप मुझे डायरेक्ट कॉल मत कीजिएगा, आप मुझे WhatsApp पर मैसेज कीजिए, मेल कीजिए, वेट कीजिए, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर दूंगी। और अगर आप ये जानना चाहते हैं कि हीलिंग रिजल्ट किस तरह से देती है तो आप मेरी कम्युनिटी टैब पर जाकर चेक कर सकते हैं। आइए अब हम जानते हैं कि आपके पार्टनर आपको क्या मैसेजेस देना चाहते हैं, आपके पार्टनर की तरफ से आपके लिए क्या मैसेज है, आपके पार्टनर आपको क्या मैसेजेस देना चाहते हैं। It was my fault but still I blamed you. आपके पार्टनर को इस बात की रियलाइजेशन है कि गलती उनकी थी, लेकिन फिर भी उन्होंने आपको ब्लेम किया। I am not over you. आपके पार्टनर ने आपको भुला नहीं दिया है। अगर आपको ये वहम है कि आपके पार्टनर आपको भुला चुके हैं तो आप सच में बहुत बड़ी गलतफहमी में हैं। I love you as you are. आपके पार्टनर आपको बदलना नहीं चाहते, आप जैसे भी हैं आपके पार्टनर आपको वैसे ही एक्सेप्ट करना चाहते हैं। I know I must messed up our relationship. आपके पार्टनर को इस बात का एहसास हो रहा है कि इस रिलेशनशिप में जो इतना मेस क्रिएट हुआ है वो उनकी वजह से हुआ है।
The next message is we both know whose fault it was. आपके पार्टनर को ये भी पता है कि आप भी जानते हैं कि गलती उनकी ही थी, बस वो ही रियलाइज नहीं कर रहे थे, लेकिन आप उन्हें भी रियलाइज हो गया है। I wish I could change my past. आपके पार्टनर ये फील करते हैं बार बार कि काश वो ये पास्ट चेंज कर पाते। I still feel the same for you. आपके पार्टनर अब भी आपके लिए वही सेम फीलिंग रखते हैं। I left you to make you realise my importance. ये आपके पार्टनर आपको बताना चाहते हैं कि आपको ऐसा लगता है कि आपके पार्टनर ने आपको इसलिए छोड़ा क्योंकि वो अपनी इंपॉर्टेंस आपको बताना चाहते थे, लेकिन ऐसा नहीं है। आपके पार्टनर का वो डिसीजन जो उन्होंने बनाया वो किसी प्रेशर में आकर बनाया, वो प्रेशर वाली जो एनर्जीज है वो आपके साथ डेफिनेटली शेयर करना चाहते हैं। देखिए, अगले पंद्रह दिन आपके रिश्ते के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इन्हें वेस्ट मत कीजिएगा। और अगर आपने वेस्ट कर दिया तो इस चीज़ के लिए तैयार हो जाइएगा कि आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी को कमिटमेंट अक्टूबर नवंबर तक दे देंगे और उन एनर्जीज को रिवर्स कर पाना फिर आपके बस की बात नहीं होगी। ओके, सो आई होप आज की रीडिंग से आपको बहुत सारी चीज़ों को लेकर क्लैरिटी मिली होगी। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ये रीडिंग आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, अपने नियर एंड डियर वंस के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। हो सकता है किसी को अपनी लाइफ को लेकर, अपने रिलेशनशिप को लेकर कुछ क्लैरिटी मिल सके, so do share my video also. अगर आप मेरी रीडिंग से इन्फ्लुएंस्ड हैं और किसी पर्सनलाइज्ड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मुझसे चाहते हैं तो आप अपनी पर्सनलाइज्ड रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ये बुकिंग आप मेरे WhatsApp के थ्रू या फिर मेरी ईमेल आईडी के थ्रू बुक कर सकते हैं। मेरा WhatsApp नंबर और ईमेल आईडी स्क्रीन पर फ्लैश होंगे। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। So thanks for watching, see you soon.